नमस्कार, स्वागत है आपका News29India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। तीन चार साल से नहीं बजी मोबाइल में घंटी, बीएसएनएल सेवा ठप, उपभोक्ता हो रहे हैं परेशान। भरतपुर जनपद पंचायत के अंतर्गत दूरंचल क्षेत्र बडगांव कला के ग्रामीण लोग परेशान हो रहे हैं। बीएसएनएल का टावर तीन चार सालों से बंद पड़ा है। बंद पड़े टावर से सामान चोरी हो रहे हैं। बडगांव कला में टावर लगाया गया था जिससे कि ग्रामीणों की दूरसंचार से जोड़ा जा सके। टावर में कुछ महीने में ही खराबी आ गई, जिसके चलते अचानक बंद पड़ गया। टावर का ज्यादातर सामान चोरी हो गया है, जिसमें महंगे महंगे केबल शामिल है। इसके अलावा आसपास कूड़े कचरों का ढेर लगा हुआ है। इसके चलते कटीली झाड़ियां उग गई हैं, जिसके चलते टावर तक पहुंचना मुश्किल होता है। टावर के निगरानी के लिए न तो कमरे बनाए गए हैं और न ही चौकीदार तैनात किया गया है। यहां तक कि बिजली की व्यवस्था भी नहीं की गई है। जनरेटर तो है, लेकिन उसकी हालत बेहद खराब हो चुकी है। ज्यादातर सामान चोरी हो चुके हैं। वर्तमान में टूट फूट की स्थिति में पड़ा है। ग्रामीणों की माने तो जब से टावर लगाया गया है तब से ही विभागीय अधिकारी कर्मचारियों ने इस ओर पलट कर नहीं देखा। हैरानी की बात तो यह है कि टावर में कई बार चोरी की वारदातें हुई, लेकिन बीएसएनएल के अधिकारियों की इसकी जानकारी नहीं है। टावर बंद होने से उपभोक्ताओं को अपने मोबाइल पर नेटवर्क ढूंढना पड़ता है। निजी कंपनी की सेवाओं से आगे की दौड़ में बीएसएनएल पूरी तरह से पिछड़ चुका है। मौजूदा समय में यहां मुश्किल से दर्जन भर लोग होंगे जिनके पास बीएसएनएल मोबाइल है। ज्यादातर उपभोक्ताओं ने तीन साल बीएसएनएल टावर जो महज सौ पीस बनकर रह गया है, जबकि निजी कंपनी अच्छी सर्विस देकर प्रतिस्पर्धा के दौड़ में आगे निकल गई है। जनप्रतिनिधि नहीं दे रहे ध्यान। कई पार्टी और राजनीतिक दल से जुड़े लोग हैं, ये केवल वोट की राजनीति तक ही सीमित है। इन्हें गांव की समस्याओं से कोई लेना देना नहीं है। तभी तो तीन सालों से बंद पड़े बीएसएनएल के टावर को लेकर विभाग से कोई शिकायत नहीं की, जिसके चलते आज भी टावर बंद पड़ा हुआ है। बडगांव कला ग्राम पंचायत के सरपंच जीवन लाल का कहना है कि इसकी शिकायत हमने कलेक्टर और विधायक को भी की है, लेकिन कोई ध्यान नहीं देने वाला है। व्यक्त करते हुए कहा कि जब से यहां बीएसएनएल टावर लगा है तब से बुरी स्थिति हो गई है। विभाग द्वारा कोई ध्यान नहीं दिए जाने से व्यवस्था पूरी तरह चौपट हो गई है। कोरिया से उग्रसेन पाल की रिपोर्ट।
टावर तो लगा है बहुत पहले, लेकिन ये चालू नहीं है। पहले चालू था लेकिन बंद हो गया है, तीन चार साल हो गया है। तो ऐसे हमको जनकपुर कंटेक्ट करने में बहुत दिक्कत होती है। न बात कर पाते हैं, न यहाँ कोई कंटेक्ट कर पाते हैं।
यहाँ बी एस एन एल टावर लगा है। इसके बारे में कई जगह शिकायत किए हैं वहाँ कलेक्टर साहब को भी दिए हैं, विधायक महोदय जी को भी दिए हैं, लेकिन आज से तीन चार साल पहले से बंद पड़ा है। आज ये दिक्कत होता है यहाँ जनकपुर कंटेक्ट करने में या केल्हारी कंडक्ट करने में दिक्कत होता है।
तो आप देखते रहिए News29India, एक देश सारे प्रदेश।